नमस्कार, कुमार एस्ट्रो साइंस में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ। Aaj ke Is Video में हम बात करेंगे वृश्चिक लगन के लिए स्कॉर्पियो एसेंडेंट्स के लिए वर्ष 2023 के वार्षिक राशिफल के विषय में। ये जो राशिफल है यह लगन के आधार पर आधारित है, तो आप इसे अपनी लगन राशि के अनुसार ही देखें। तो आइए देखते हैं वर्ष 2023 आपके लिए क्या खुशियों की सौगात लेकर के आ रहा है। यहाँ पर हम कुछ मुख्य मुख्य प्लेनेट के विषय में बात करेंगे, जिनमें देवगुरु बृहस्पति, शनि ग्रह, राहु और केतु, ये चार प्लेनेट ऐसे प्लेनेट हैं जो एक राशि के अंदर काफ़ी लंबी अवधि तक गोचर करते हैं। तो इस समय में वार्षिक राशिफल में हम इनके बेस पर आपके आने वाले वर्ष 2023 के विषय में जानकारी प्रदान करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ पर हम आपको कुछ months time to be careful के लिए बताएंगे, जिनमें आप कोई अपना विशेष डिसीजन ना लें। कोई मेजर डिसीजन अगर जीवन में लेना है तो उसके लिए थोड़ा सा केयरफुल लेकर के रहें। इसके साथ साथ जो हम अपना मंथली प्रिडिक्शन बनाते हैं उसके अंदर हम डेट वाइज बताने का प्रयास करते हैं, एक एक डेट के विषय में बताते हैं। उसमें आपको किस डेट में कौन सा कार्य करने से लाभ हो सकता है, कौन सा कार्य करने से हानि हो सकती है, इन सब चीज़ों के विषय में बताते हैं। तो उन सब चीज़ों के लिए आप हमारे मंथली प्रिडिक्शन को देखकर उससे लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए यहाँ पर हम बात करेंगे सबसे पहले देवगुरु बृहस्पति के बारे में। देवगुरु बृहस्पति 13 अप्रैल 2022 से 21 अप्रैल 2023 तक मीन राशि में गोचर कर रहे हैं। देवगुरु बृहस्पति आपके फिफ्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं और देवगुरु बृहस्पति आपके लिए आपके सेकंड और फिफ्थ हाउस के लॉर्ड होकर के फिफ्थ हाउस में गोचर कर रहे हैं। वृश्चिक लगन वालों के लिए ये जो समय रहेगा 21 अप्रैल 2023 तक का समय, अगर किसी प्रकार से आप संतान कंसीव कराना चाहते हैं, संतान की इच्छा रखते हैं, तो ये समय संतान देने वाला रहेगा। इसके साथ साथ इस समय में आपके घर के अंदर कोई नन्ना मुन्ना मेहमान आए, खुशियों की सौगात आपको मिलने की संभावना दिखाई देती है। इसके साथ साथ ये जो समय रहेगा ये समय स्टूडेंट के लिए भी अति उत्तम समय रहने वाला है। स्टूडेंट इस समय में अपनी एजुकेशन के अंदर अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, उन्हें एजुकेशन में अच्छे मार्क मिलना, अच्छे अवार्ड इत्यादि प्राप्त कर पाएंगे। इसके साथ साथ इस समय में अगर आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देना चाहते हैं या कोई एंट्रेंस एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो उसे दे करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। ये समय स्टूडेंट को हायर एजुकेशन प्रदान कराने वाला रहेगा। कोई हायर एजुकेशन प्राप्त करना चाहते हैं, अब्रोड जाना चाहते हैं, अब्रोड से एजुकेशन प्राप्त करना चाहते हैं, उन सब चीज़ों के लिए उत्तम रिजल्ट देने वाला रहेगा। और अगर किसी प्रकार से आप वीज़ा, पीआर इत्यादि के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, कोई लॉन्ग डिस्टेंस की ट्रैवल करना चाहते हैं, उन सब चीज़ों में आपके लिए समय लाभदायी रहेगा।
इस समय में आपको कुछ रिलीजियस ट्रैवल करने का अवसर भी प्राप्त होता दिखाई देता है। रिलीजियस ट्रैवल के साथ साथ ये समय आपको किसी राज्य, शासन, सरकार, सत्ता से रिलेटेड व्यक्ति से भी हेल्प दिलाने वाला रहेगा। और अगर आपकी एज 50-60 प्लस है तो आप और आप अपने ग्रैंडसन ग्रैंड डॉटर के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। और अगर आपके ग्रैंडसन ग्रैंड डॉटर नहीं है तो ये समय आपको आपके घर के अंदर ग्रैंडसन ग्रैंड डॉटर का सुख देने वाला रहेगा। समय आपके लिए उत्तम रहेगा। इसके साथ साथ ये जो समय रहेगा यह समय आपके धन के अंदर वृद्धि कराने वाला रहेगा। मित्रों से अच्छा सुख प्राप्त होगा, मित्रों से नेम फेम प्राप्त होने की संभावना बनती है। कोई प्रॉपर्टी इत्यादि आप अगर लेना चाहते हैं, घर लेना चाहते हैं, घर के लिए सुख सुविधा की कोई चीज़ परचेज करना चाहते हैं तो आप 21 अप्रैल 2023 तक का समय आपके लिए अति उत्तम रहने वाला है। इस समय में आप अपने धन को कई प्रकार से निवेश करेंगे और धन के अंदर बढ़ोतरी दिन प्रतिदिन आप होती हुई देखेंगे, लाभदायी स्थिति बनेगी। इसके बाद देवगुरु बृहस्पति जैसे ही 22 अप्रैल 2023 से आपके सिक्स हाउस में आ जाएंगे, देवगुरु बृहस्पति आपके सिक्स हाउस में आ जाएंगे और ये जो समय स्थिति रहेगी यहाँ पर 30 अप्रैल 2024 तक मेष राशि में देवगुरु बृहस्पति आपके सिक्स हाउस में गोचर करेंगे। यहाँ पर देवगुरु का आना आपके लिए कई कार्यों में अच्छे रिजल्ट देगा, कई कार्यों में ये आपको थोड़ा सा केयरफुल रहने के लिए रहेगा। अच्छा रिजल्ट क्या देगा पहले उसके विषय में बताते हैं। अगर आप कोई बिजनेस नया स्टार्ट करना चाहते हैं, कोई जॉब करना चाहते हैं, ज्वाइन करना चाहते हैं, उन सब चीज़ों के लिए समय आपको उत्तम रिजल्ट देने वाला रहेगा। और अगर पिछले समय में आपने अपना धन किसी को उधार के तौर पर दिया था और वह वापस नहीं कर रहा है तो ये समय 22 अप्रैल 2023 से बाद का जो समय रहेगा, इस दिन से आप अपने धन को उससे मांगने का प्रयास करें, वो आपका धन धीरे धीरे करके ही सही अवश्य वापस करेगा। इसके साथ साथ ये समय आपको आपके खर्चों के अंदर कमी करेगा। अगर किसी प्रकार से आपकी स्वयं की हेल्थ या आपके स्पाउस की हेल्थ किसी प्रकार से या पार्टनर की हेल्थ किसी का प्रकार से पिछले समय में ख़राब रही थी तो ये समय उनकी हेल्थ में भी कुछ अच्छे रिजल्ट प्रदान करने का प्रयास करेगा। इसके साथ साथ ये समय आपके धन के आपको धन किसी न किसी प्रकार से कुछ दान पुण्य इत्यादि के कार्यों के ऊपर या किसी धार्मिक अनुष्ठान इत्यादि के ऊपर भी धन आपका खर्च कराएगा। समय आपके लिए अति उत्तम रहने वाला है। यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति की स्थिति उत्तम मानी गई है। थोड़ा सा समय जैसे ये अप्रैल को आ जाएंगे, उसके बाद 1 अप्रैल 2023 से 3 मई 2023 तक का समय, ये समय आपको थोड़ा सा अप्रोक्सीमेटली 32 डेज़ के लिए देवगुरु बृहस्पति यहाँ पर अस्त होंगे। जैसे ही देवगुरु बृहस्पति अस्त होंगे तो ये समय आपको अपने धन के अंदर कोई मेजर डिसीजन नहीं लेना है। इसके साथ साथ इस समय के अंतर पर और देखिए ये जो समय रहेगा ये समय आपको एक तो धन के अंदर कोई मेजर डिसीजन लेना है, और अगर कोई आपसे ऋण इत्यादि लेता है या आपको कोई लोन लेना पड़ता है तो कम से कम लेकर के चलें तो लाभदायी स्थिति बनेगी। इसके बाद 4 सितंबर 2023 से 30 दिसंबर 2023 तक मेष राशि में अप्रोक्सीमेटली 118 डेज के लिए देवगुरु बृहस्पति यहाँ पर रेट्रो हो जाएंगे। देखिए देवगुरु बृहस्पति का रेट्रो होना ये किसी न किसी प्रकार से आपको आपकी संतान की हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम दे सकता है। आपको कुछ एनिमी परेशान कर सकते हैं, उनसे बचकर रहने का प्रयास किया जाए। इसके साथ साथ आपके स्पाउस की हेल्थ और अपनी हेल्थ के लिए थोड़ा सा केयरफुल रहने की का प्रयास करें। यहाँ पर आपका कुछ धन मेडिकल मेडिसिन इत्यादि के ऊपर खर्च हो सकता है। स्टूडेंट इत्यादि हैं, अपनी एजुकेशन के ऊपर ध्यान रख के चलेंगे तो लाभ प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि के विषय में बात करते हैं। देवगुरु बृहस्पति की पांचवी दृष्टि एक दो तीन चार पाँच, पांचवी दृष्टि आपके टेंथ हाउस पर पड़ती है, तो ये आपके कार्य व्यवसाय में एक्सपेंशन कराएगी और जो जॉबलेस हैं उन्हें जॉब नहीं मिली है तो वे अपनी जॉब प्राप्त कर पाएंगे। जॉब के अंदर प्रमोशन होना, सैलरी इंक्रीमेंट होना यहाँ पर देखा जा सकता है। समय समय अच्छा बनेगा। इसके साथ साथ कंपनी अगर आपकी है वहाँ पर कोई प्रोडक्ट सर्विस ऐड करके नेम फेम धन लाभ प्राप्त कर पाएंगे। कुछ एक्सपेंशन होगा, एक कंपनी से दो कंपनी बनाई जा सकती हैं और अगर आपकी फैक्ट्री है तो फैक्ट्री में भी कुछ नए प्रोडक्ट सर्विस आप ऐड करके लाभ प्राप्त कर पाएंगे। बिजनेस बिजनेस में जो बिजनेसमैन हैं उनके लिए समय अति उत्तम रहेगा। जो जॉब करते हैं जॉब करने वालों के लिए भी समय उत्तम रहेगा। इसके बाद जब देवगुरु बृहस्पति की सातवीं दृष्टि आपके ट्वेल्थ हाउस में पड़ेगी तो ये कहीं ना कहीं आपके धन को किसी न किसी प्रकार से आपके परिवार के ऊपर, आपके बच्चों के ऊपर, आपके ट्रैवल के ऊपर खर्च कराएगी। बच्चों के एजुकेशन के ऊपर भी खर्च हो सकता है, हेल्थ के ऊपर, आपके आपके परिवार की हेल्थ के ऊपर भी खर्च हो सकता है। तो ये थोड़ा सा यहाँ पर धन हेल्थ इत्यादि के लिए खर्च होता हुआ दिखाई देता है। परंतु आप अपना कुछ धन अगर दान पुण्य इत्यादि के अंदर खर्च करेंगे, कुछ नीडी लोगों की अगर हेल्प करेंगे तो आपको ये समय अति उत्तम निकल जाएगा। हेल्थ के लिए कोई इशू किसी के लिए नहीं बनेगा। इसके बाद जब देवगुरु बृहस्पति की नाइन्थ स्पेयर सात आठ नौ आपके सेकेंड हाउस पर पड़ती है तो ये समय आपको लिक्विड कैश समय समय पर पर्याप्त होता रहेगा। समय समय पर आपको लिक्विड कैश की प्राप्ति होने, अच्छे स्वादिष्ट भोजन का लाभ प्राप्त होना, अच्छी फैमिली का सुख आप प्राप्त कर पाएँ, ऐसी स्थिति यहाँ पर बनेगी। इस समय में आप देखेंगे कि आपकी वाणी से कुछ मंत्र उच्चारण होना, वेद ध्वनि होना, भजन कीर्तन का आप गान गाएं, इस तरह की चीज़ों का लाभ प्राप्त करें। वाणी आपकी बती बहुत ही उत्तम हो जाएगी। उत्तम वाणी का लाभ आपको यहाँ पर मिलता हुआ दिखाई देता है। इसके बाद बात करेंगे शनि ग्रह के बारे में। शनि ग्रह 12 जुलाई 2022 से 16 जनवरी 2023 तक मकर राशि में गोचर कर रहे हैं। शनि ग्रह अपनी स्वयं राशि में आपके थर्ड हाउस में गोचर कर रहे हैं और शनि ग्रह आपके थर्ड और फोर्थ हाउस के लॉर्ड होकर के आपके थर्ड हाउस में गोचर करें। देखिए शनि का यहाँ पर गोचर ये किसी न किसी प्रकार से आपको ट्रैवल के अंदर दिक्कत देने वाला दिखाई दे सकता है। इसके साथ साथ अगर आपके नौकर चाकर हैं तो नौकर चाकर इस समय में कुछ प्रॉब्लम दे सकते हैं, वे छुट्टी ले सकते हैं या बीमार हो सकते हैं तो वो काम आपको करना पड़े।
इसके साथ साथ अगर आप कोई ट्रैवल करते हैं तो विशेष तौर से अपने साथ किसी ड्राइवर इत्यादि को लेकर के जाएं अगर अपने व्हीकल से जाते हैं, क्योंकि ये समय आपका व्हीकल किस तरीके से आपको परेशानी दे सकता है या आपको जाम इत्यादि में फंसा सकता है, आप फंस करके परेशान हो सकते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। इसके साथ साथ ये जो समय रहेगा ये कान से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम अगर आपको है तो उसके लिए थोड़ा सा केयरफुल रहने की आवश्यकता रहेगी। कान में कोई परेशानी है तो उसके लिए केयरफुल रहे। ये समय आपको आपके सिबलिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम दिखा सकता है, पड़ोसियों से भी कोई यहाँ पर बात ख़राब हो सकती है, तो उसके लिए केयरफुल रहा जाए। इसके बाद जैसे ही 17 जनवरी 2023 से 29 मार्च 2025 तक शनि ग्रह कुंभ राशि में आ जाएंगे। शनि ग्रह अपनी ही दूसरी राशि कुंभ राशि में आपके फोर्थ हाउस पर आ जाएंगे। अब शनि का फोर्थ हाउस में आना ये आपको एक अच्छे घर का सुख प्रदान करने वाला है। ये समय आप ये मान करके चलें कि 17 जनवरी 2023 से 29 मार्च 2025 तक का समय आपको एक आपको सब अपने सपनों का घर देने के लिए आ रहा है। या तो आप घर ले लें या आप कोई अच्छा व्हीकल परचेज करना चाहते हैं, अपने आपकी कोई इच्छा है कि कोई अच्छा बड़ा व्हीकल परचेज किया जाए, फोर व्हीलर इत्यादि या टू व्हीलर, जो आपकी सामर्थ्य है उसके अनुसार यहाँ पर एक व्हीकल आप परचेज कर पाएंगे। परंतु यहाँ पर एक स्थिति दिखाई देती है कि आपको आपके माता पिता की हेल्थ के लिए थोड़ा केयरफुल रहना चाहिए। अगर उन्हें कोई हेल्थ रिलेटेड डिजीज़ है तो उसके लिए केयरफुल आ जाए, समय समय पर डॉक्टर से कंसल्टेशन, रूटीन चेकअप इत्यादि कराएंगे तो लाभ प्राप्त होगा। इसके साथ साथ जैसे ही यहाँ पर 5 फरवरी 2023 से 17 मार्च 2023 तक अप्रोक्सीमेटली 36 डेज़ के लिए शनि ग्रह कंबस्ट हो जाएंगे। देखिए शनि का यहाँ पर कंबस्ट होना ये बताता है कि इस समय में अगर आप कोई प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री करने जा रहे हैं तो उसके लिए थोड़ा रुक जाएं, क्योंकि ये समय रजिस्ट्री 36 डेज़ का जो समय रहेगा ये रजिस्ट्री कराने के लिए उत्तम मैं नहीं मानता हूँ। कोई ना कोई प्रॉपर्टी से रिलेटेड कार्य गड़बड़ हो सकता है, उसके लिए ध्यान रखा जाए। इस समय में माता पिता की हेल्थ के लिए थोड़ा सा केयरफुल आ जाए, उनकी हेल्थ किसी प्रकार से ख़राब हो सकती है, तो इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे। इसके बाद 17 जून 2023 से 3 नवंबर 2023 तक कुंभ राशि में ही अप्रोक्सीमेटली 114 डेज़ के लिए यहाँ पर रेट्रोगेट हो जाएंगे शनि ग्रह। देखिए शनि का यहाँ से रेट्रो होना ये घर के अंदर का जो माहौल है वो काफ़ी उथल पुथल वाला कर देगा, चीज़ें एक क्रम में नहीं मिलेंगी, कोई चीज़ कहीं है कोई चीज़ कहीं है। इसके साथ साथ व्हीकल भी इस समय में आपको परेशानी देगा, कुछ खर्चा वो अपने ऊपर करा सकता है, व्हीकल की रिपेयर हो, उसकी डेंट पेंट का चक्कर कुछ पड़ जाए, इन चीज़ों के लिए। या अगर आपने पेट्स पाल रखे हैं तो पेट्स की हेल्थ यहाँ पर ख़राब हो सकती है, इन सब चीज़ों के लिए ध्यान रखा जाए। इसके बाद बात करेंगे शनि ग्रह की दृष्टि के विषय में। तो देखिए शनि ग्रह की तीसरी दृष्टि, 1 2 3, शनि ग्रह की तीसरी दृष्टि आपको आपके शत्रुओं से, आपके रोग से, आपके ऋण से ये मुक्ति दिलाएगी, क्योंकि राहु भी यहाँ पर रहेंगे और देवगुरु यहाँ पर आ ही जाएंगे।
उसके बाद शनि ग्रह की, हाँ, एक विशेष चीज़ का यहाँ पर ध्यान रखा जाए कि चलते समय अपने पैरों का ध्यान रखा जाए। कोई व्हीकल ड्राइव करते हैं तो उसके लिए पैरों का ध्यान रखा जाए। समय मैं आगे आपको बताऊंगा किस मंथ में आपको विशेष ध्यान रखना है। तो पैरों के लिए और व्हीकल चलाते हुए काफ़ी केयरफुल रहा जाए, अदरवाइज पैरों में चोट लगने की संभावना बन सकती है। इसके बाद शनि ग्रह की सातवीं दृष्टि जब आपके टेंथ हाउस पर पड़ती है तो ये आपके कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में काफ़ी हार्डवर्क आपसे कराएगी। काफ़ी हार्डवर्क करने के पश्चात आपको सफलता प्राप्त होगी, परंतु जो सफलता आप प्राप्त करेंगे उसका सुख ही बहुत अलग होगा। कार्य व्यवसाय में एक्सपेंशन आप कर सकते हैं, कोई नया व्यवसाय, नई जॉब आप ज्वाइन करेंगे तो उसके अंदर स्टार्टिंग के दौर में काफ़ी प्रयास करने पड़ेंगे। नए क्लाइंट, नए कस्टमर जोड़ने के लिए जैसे आप जानते ही हैं कि कितना प्रयास करना पड़ता है, नई कंपनी को समझना पड़ता है, कार्यों को समझना पड़ता है, इन सब चीज़ों में हार्डवर्क रहेगा। इसके साथ साथ जब शनि ग्रह की दसवीं दृष्टि सात आठ नौ दस आपके फर्स्ट हाउस में पड़ती है तो ये कहीं ना कहीं आपको आलस्य जैसी चीज़ों के अंदर डालेगा। आज का काम कल कर लेंगे, कल का काम परसों कर लेंगे, तो ये चीज़ यहाँ पर नहीं चलेगी। आज का काम अभी कर दो तो आप शनि ग्रह की निगेटिविटी से बच पाएंगे। इसके अलावा शनि ग्रह जब आपके फर्स्ट हाउस पर अपनी दृष्टि डालेंगे तो ये कहीं ना कहीं सर मस्तिष्क जैसी में दर्द जैसी चीज़ों का होना ये दिखा सकते हैं, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना है। दर्द इत्यादि की कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए डॉक्टर से कंसल्ट करके चलें। ये समय आपको अज्ञात भय देने वाला रहेगा, कुछ भय सा मन के अंदर बना रहेगा, जबकि अज्ञात भय कुछ हो है नहीं परंतु बना रहेगा। इस तरह की चीज़ों को भी आप फेस कर सकते हैं। इसके बाद बात करेंगे राहु ग्रह के बारे में। राहु ग्रह 12 अप्रैल 2022 से 30 अक्टूबर 2023 तक मेष राशि में गोचर कर रहे हैं। राहु आपके सिक्स हाउस में गोचर कर रहे हैं। ये राहु का यहाँ पर गोचर अच्छा माना गया है। राहु ग्रह जब तक यहाँ पर है 30 अक्टूबर 2023 तक, तब तक आप अपने जॉब, अपने बिजनेस, अपने ऑक्यूपेशन के अंदर काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेंगे। आप सभी प्रकार के साम दाम दंड भेद ऊंच नीच सभी तरह की चीज़ों का, कूटनीतिक तरीकों का प्रयोग करके सफलता प्राप्त करेंगे। जॉब के अंदर आपको सफलता मिलती दिखाई देती है। अगर आपका बिजनेस है तो बिजनेस के अंदर भी आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे, आपका नेम फेम बढ़ेगा। इसके बाद यहाँ पर राहु ग्रह जब रहेंगे तो ये राहु ग्रह आपके कार्य व्यवसाय में आपको बहुत सारे लोगों के किसी बड़े समूह के साथ जोड़ करके कार्य कराने का प्रयास करेंगे, वहाँ पर आपका नेम फेम बढ़ा देंगे। इसके साथ में जब राहु ग्रह 30 अक्टूबर, हाँ एक चीज़ यहाँ पर रह गई, राहु ग्रह यहाँ पर है, राहु ग्रह किसी न किसी प्रकार से आपको धन, आपका जो धन है या तो आपको लोन में फंसा सकते हैं कि लोन आप ले लें, या आपका धन लोन पे दिलवा सकते हैं। तो उन दोनों चीज़ों से बचकर रहना है, अदरवाइज आपका धन लोन लेंगे तो लोन में आप फंसेंगे, दे देंगे तो आपका धन लोन में फंस जाएगा। तो बचकर रहने का प्रयास किया जाए। 30 अक्टूबर 2023 से 17 मई 2025 तक राहु ग्रह मीन राशि में आ जाएंगे। देखिए राहु और केतु दो ऐसे प्लेनेट हैं जो एवरी टाइम रेट्रो चलते हैं। तो राहु ग्रह जब मीन राशि में अपने सिक्स से फिफ्थ हाउस में आ जाएंगे, अब देखिए राहु का यहाँ पर आना ये किसी न किसी प्रकार से जो वृश्चिक लगन वाले जातक संतान कंसीव कराना चाह रहे हैं तो संतान को कंसीव कराने में प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। संतान, जिनके संतान है वे ऑलरेडी संतान की हेल्थ के लिए, उनकी एजुकेशन के लिए केयरफुल रहें। संतान को किसी न किसी प्रकार की परेशानी वो देने का कार्य करेंगे तो पूरा रूप से बचकर रहा जाए। इसके साथ साथ जो स्टूडेंट हैं वे इस समय में अपनी एजुकेशन के अंदर अच्छा परफॉर्म करने में उन्हें काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, उनका ध्यान भंग हो सकता है, किसी न किसी प्रकार से वे किसी गलत रिलेशन में भी पड़ सकते हैं, लव इत्यादि का कोई अगर मैटर बनता है तो उसमें भी जा सकते हैं। इसके साथ साथ जो स्टूडेंट हैं वे अपनी एजुकेशन में अगर कोई सब्जेक्ट चूज़ करना चाहते हैं अपने करियर के लिए तो इस समय में संभावना ये बनती है कि वे कोई गलत ट्रैक चूज़ कर लें, जिसकी वजह से उनका आने वाला जो समय है, जिससे उन्हें जिस प्रोफेशन में उन्हें जाना है उस प्रोफेशन में जाने के लिए वो एजुकेशन पर्याप्त ही ना रहे। तो ये समय विशेष तौर से जो स्टूडेंट हैं या जो संतान को कंसीव कराना चाहते हैं उनके लिए विशेष तौर से अपने बर्थ चार्ट को किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर से एनालिसिस कराकर ही आगे स्टेप उठाएंगे तो लाभ प्राप्त होगा। अदरवाइज ऐसा यहाँ पर प्रतीत होता है कि आप लेना तो डॉक्टर की एजुकेशन चाह रहे थे, परंतु आप इंजीनियर की एजुकेशन लेने के या सीए की एजुकेशन पढ़ने लगे जो आपको आगे जाकर के काम ना आए। तो इन सब चीज़ों के लिए एक मेजर डिसीजन जो वाली बात कही उसे आप पर अपने बर्थ चार्ट को एनालिसिस करा करके लेंगे तो लाभ प्राप्त होगा। इसके साथ साथ जॉब की अगर बात की जाए तो एंट्रेंस एग्ज़ाम देने में या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देने में काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, किसी न किसी प्रकार से ध्यान भंग जैसी स्थिति यहाँ बनेगी, याद करने में प्रॉब्लम होगी, याददाश्त कमज़ोर कर सकते हैं। इन सब चीज़ों से बचकर रहने का प्रयास किया जाए। इसके बाद में बात करेंगे केतु ग्रह के बारे में। केतु ग्रह 12 अप्रैल 2022 से 30 अक्टूबर 2023 तक तुला राशि में गोचर कर रहे हैं। केतु आपके ट्वेल्थ हाउस में गोचर करें तो 30 अक्टूबर 2023 तक का समय तो ये आपको अलोननेस प्रदान करते ही हैं और करते होंगे। आप किसी न किसी प्रकार से एकांतवास, शांति प्रिय जगह रहना पसंद करेंगे। यहाँ पर केतु का आना ये मोक्ष कारक होता है, ये आपको मोक्ष के लिए ज्ञान भी प्रदान करता है। इस समय में आप जो भी दान पुण्य इत्यादि करेंगे वो आपका नेक्स्ट बर्थ के लिए या ये समझे कि मोक्ष के लिए जमा हो जाएगा, जिसकी वजह से आपको नेक्स्ट बर्थ ना हो ऐसी भी अपॉर्चुनिटी या अच्छी सुख सुविधाओं के साथ आपका जन्म हो, ऐसा यहाँ पर होता है, ऐसा बताया गया है शास्त्रों में। इसके साथ साथ जब यहाँ पर केतु ग्रह रहेंगे तो ये किसी न किसी प्रकार से आपको आइस से रिलेटेड फ्लू इत्यादि होने की संभावना या इन्फेक्शन होने जैसी संभावना देते हैं, उसके लिए बचकर रहा जाए। इसके बाद जब 30 अक्टूबर 2023 से, हाँ, केतु ग्रह यहाँ पर फॉरेन लैंड की यात्रा भी कराते हैं। 30 अक्टूबर 2023 से 17 मई 2025 तक ये कन्या राशि में आ जाएंगे। केतु का कन्या राशि में आना ये आपके मित्रों के अंदर तो बढ़ोतरी कराएगा, मित्रों के साथ आपको पार्टी इत्यादि का भी अवसर प्रदान करेगा, परंतु कहीं ना कहीं ये आपका नेम फेम खराब करने का कार्य भी करेगा।
इसके बस उससे बचकर आ जाए। इसके साथ साथ आपका जो धन है, फिक्स अमाउंट है, उसे किसी न किसी प्रकार से किसी मित्रों के ऊपर या मेडिकल मेडिसिन के ऊपर या अपनी संतान के लिए वो खर्च करा देगा। आपका मेहनत से जमा किया हुआ धन वो किसी न किसी प्रकार से खर्च कराएगा। या आप कोई प्रॉपर्टी अगर परचेज करते हैं तो केतु आपके धन को प्रॉपर्टी में निवेश करवा सकता है। ये चीज़ें यहाँ पर बनेगी। तो ये था चार प्लेनेट के बारे में। अब बात करते हैं यहाँ पर कुछ मंथ्स के विषय में। 30 नवंबर 2022 से 13 मार्च 2023 तक का जो समय रहेगा, यह समय आपको आपके स्पाउस के साथ आनंददायी समय व्यतीत करने वाला रहेगा। आपके पार्टनर, बिजनेस पार्टनर के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। कोई टूर ट्रैवल का भी अवसर इस समय में आपको प्राप्त हो सकता है और पब्लिकली नेम फेम आपका बढ़ना यहाँ पर देखा जा सकता है। समय आपके लिए उत्तम रहेगा। इसके बाद 13 मार्च 2023 से 9 मई 2023 तक का समय, ये समय आपको थोड़ा केयरफुल लेने के लिए बोलूँगा। इस समय में आपके कुटुंब के सदस्यों से रिलेटेड या आपके स्पाउस के परिवार वालों से रिलेटेड अगर कोई प्रॉपर्टी का मैटर पेंडिंग है, चल चल संपत्ति से रिलेटेड कोई मैटर पेंडिंग है, तो उसके लिए यहाँ पर केयरफुल आ जाए। कोई यहाँ पर परेशानी दिखाई दे सकती है या उनके तरफ से कोई परेशानी, हेल्थ रिलेटेड इशू इत्यादि वहाँ पर शो हो सकता है। तो इस समय केयरफुल रहने के लिए बोलूँगा। इस समय में विशेष तौर से आपको अधिक उद्यमी नहीं बनना है, अपनी हेल्थ का विशेष तौर से ध्यान रखना है। दूसरा, अपनी इम्यूनिटी का ध्यान रखना है, क्योंकि इम्यूनिटी वीक होने की वजह से हेल्थ खराब हो सकती है। इसके बाद 1 जुलाई 2023 से 17 अगस्त 2023 तक का समय, ये समय आपको आपके बिजनेस व्यापार के लिए, आपकी जॉब के लिए, नई जॉब के लिए उत्तम रहने वाला है। इन सब चीज़ों में आपको लाभ प्राप्त होता दिखाई देता है। इसके बाद 18 अगस्त 2023 से 2 अक्टूबर 2023 तक का समय, ये समय आपके धन को मित्रों के ऊपर खर्च करना, पार्टी इत्यादि का आनंद लेना, कुछ नया घर इत्यादि परचेज करना, कोई व्हीकल परचेज करना, इसके साथ साथ धन का निवेश भी आप करेंगे, तो समय आपके लिए उत्तम रहेगा। इसके बाद 3 अक्टूबर 2023 से 15 नवंबर 2023 तक का समय, तो देखिए इस समय थोड़ा सा केयरफुल रहने के लिए बोलूँगा। इसमें किसी न किसी प्रकार से आपका धन जो है वो या तो फॉरेन ट्रैवल के ऊपर खर्च हो सकता है, या आपके कुछ रिलेटिव या आपके फैमिली मेम्बर्स या आपके स्वयं की किसी की हेल्थ के लिए खर्च हो सकता है। अगर आप अब्रोड जाते हैं तो अब्रोड जाने में धन वो खर्च हो सकता है, ऐसा यहाँ पर पता चलता है। इसके बाद 16 नवंबर 2023 से सत्रह सत्ताईस दिसंबर 2023 तक का समय, ये समय आपके लिए उत्तम रहने वाला है। अगर आप अब्रोड जाना चाहते हैं, अब्रोड जाने की अपॉर्चुनिटी आपको ये प्रदान करेगा। ये समय आपको आपके आगामी भविष्य के लिए एक योजना बनाने के लिए रहेगा। आप अपने बिजनेस, जॉब, अपने ऑक्यूपेशन, अपनी एजुकेशन, अपनी संतान, अपने घर, परिवार, व्हीकल, माता पिता, सब के लिए एक कुछ ना कुछ एक योजना बनाएंगे कि किस तरीके से अपने आगामी भविष्य को आप प्लान करेंगे। ये यहाँ पर समय बताएगा। आप काफ़ी खुश रहेंगे, ये समय आपको काफ़ी खुश रखने वाला रहेगा। इसके साथ साथ आप नए ड्रेस इत्यादि इसमें परचेज करेंगे, कुछ नए व्हीकल का आनंद लेंगे, सब चीज़ों के लिए आनंददायी समय रहने वाला है। इसके बाद 28 दिसंबर 2023 से 4 फरवरी 2024 तक का समय, ये समय आपको काफ़ी धन देने वाला रहेगा। आप अपने परिवार के साथ अच्छा आनंददायी समय व्यतीत करेंगे। इसके साथ साथ इस समय में आप काफ़ी सुखद स्थिति का अनुभव करेंगे। परिवार का सुख होना, धन का सुख होना, भोजन का सुख होना, इन सब चीज़ों का सुख प्राप्त करके लाभ प्राप्त करेंगे। तो ये था वर्ष 2023 का वार्षिक राशिफल और आप सभी को एडवांस में वर्ष 2023 की हार्दिक शुभकामनाएं। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरे इस वीडियो को प्रेमपूर्वक देखने के लिए, मेरे चैनल पर प्रेमपूर्वक बनाने के लिए आपका प्रेमपूर्वक धन्यवाद। नमस्कार।